हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल ghum hai kisikeypyarmain के आने वाले एपिसोड के बारे में, क्योंकि यहां पर अब ये कहानी सई और विराट के रोमांस की और लव स्टोरी की बिल्कुल नहीं रही है, क्योंकि यहां पर अब क्राइम है तो क्रिमिनल भी इतना खतरनाक है जिसे बना दिया है क्रिमिनल, यानी कि सई की मैं बात कर रहा हूं, वो भी ऐसा है कि कोई जेल तोड़ कर जा रहा है तो कोई कभी किसी को पकड़ ही नहीं पा रहा है, और जेल तोड़ कर जाने के बाद भी यहां पर उसी की बैंड बजाई जा रही है जिसने जेल के अंदर भेजा था। वेल, बातें सुनकर आप लोग बहुत कंफ्यूज हो रहे होंगे कि क्या बोल रहा है, लेकिन मैं आप लोगों को डिटेल के अंदर सब कुछ बताने वाला हूं, क्योंकि ये सब कुछ आपको आने वाले एपिसोड के अंदर देखने को मिलने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिएगा, क्योंकि आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है और सई और विराट के सभी फैंस के लिए जो है आने वाला एपिसोड भी काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिएगा एंड अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट लगातार मैं आपको पहुंचाता रहता हूं। अब दोस्तों यहां पर सबसे पहले तो आने वाले एपिसोड के अंदर सई को जो है काफी मशक्कत करनी पड़ेगी सभी को वापस लाने के लिए, और सभी के लिए वो चौहान निवास पहुंचने वाली है। और आज तक का इतिहास रहा है कि चौहान निवास में भले गुंडे लोग घोड़ा लेकर, जीप लेकर और हथियार लेकर पहुंच गए हो, लेकिन विराट ने कभी सिक्योरिटी नहीं लगाई। और यहां पर अब केवल और केवल एक व्यक्ति से बचने के लिए, सिर्फ और सिर्फ एक मां से, यानी कि सई से बचने के लिए यहां पर विराट भाई साहब ने एक नहीं बल्कि दस पुलिस वाले अपने घर के बाहर खड़े कर दिए हैं, जैसे कि वो उसके पर्सनल बॉडीगार्ड हो, सरकारी नौकर ना हो। ऐसे में दोस्तों यहां पर पूरी तरीके से वो लोग जो है यहां पर सई विराट के आदेश का पालन करने वाले हैं, क्योंकि यहां पर पुलिस डिपार्टमेंट भी पूरी तरीके से विराट के इशारों पर नाचता हुआ में नजर आया अब तक सीरियल के अंदर, जहां पर बस स्टैंड के अंदर एक पुलिस वाला आता भी है सई के पास, लेकिन विराट का नाम सुनते ही वो सई की बातों को पूरी तरीके अनदेखा कर देता है और वहां से चला जाता है। और यहां पर आने वाले एपिसोड के अंदर सई जेल में जाने वाली है, ये आप कंफर्म देख चुके हैं आने वाले एपिसोड का प्रीकैप, इसके बारे में ज्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं है। बढ़ते हैं इसके आगे की कहानी में, क्योंकि यहां पर सई को जेल तो हो गई है, लेकिन सई को किसी भी तरीके से यहां पर जेल से निकलना ही निकलना है, क्योंकि उसका मकसद सिर्फ जेल से निकलना नहीं बल्कि अपनी बेटी के पास पहुंचना है, जो कि बीमारी से, बुखार से बहुत ज्यादा तप रही है और सई को मालूम है कि सभी की कंडीशन ठीक नहीं है। ऐसे में यहां पर दोस्तों सई जो है यहां पर पूरी तरीके से एक मां का फर्ज निभाते हुए नजर आने वाली है आपको, और हर एक मुमकिन कोशिश करने वाली है वहां से बाहर निकलने की। वो विराट से मिन्नतें भी करने वाली है, पुलिस डिपार्टमेंट को समझाने वाली है, पर उसके सुनने वाला कोई यहां पर नहीं होने वाला है। एंड फाइनली यहां पर सई मौका देखते ही बाहर निकलने का फैसला लेने वाली है। और यहां पर दोस्तों सई बाहर तो निकल जाएगी, लेकिन कहानी जो है चौहान निवास से होते हुए DIG सर के ऑफिस तक कब पहुंच जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि विराट भले ही डिप्यूटी कमिश्नर क्यों ना बन चुका हो, आने वाले टाइम पे कमिश्नर बन जाएगा, कुछ भी बन जाएगा, लेकिन सीरियल के अंदर सबसे फाइनल डिसीजन हमेशा से जिसका चलता आया है वो और कहीं नहीं बल्कि DIG सर होते हैं, और DIG सर का विराट भी बहुत सम्मान करता है।
अब ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सई जो है DIG सर के पास आपको जाते हुए नजर आएगी, जहां पर DIG सर पहले तो बहुत ही ज्यादा शॉक्ड होने वाले हैं कि मेरी बेटी समान सई जो है वो आज जिंदा है, क्योंकि बहुत साल पहले मुझे बता दिया गया था कि सई एक एक्सीडेंट में जा चुकी है, वो नहीं रही है। ऐसे में सबसे पहले तो DIG सर जो है पूरी तरीके से शॉक्ड होने वाले हैं और इससे लगने वाला है कि बड़ा ही रहस्यमयी परिवार है विराट का, चौहान निवास बड़ा ही रहस्यमयी है, जहां पर लोग क्रिमिनल की तरह हरकतें करते हैं, पुलिस वाले भी हैं, एक व्यक्ति जो उसमें था फैमिली के अंदर वो मेजर भी था आर्मी के अंदर, एक बड़ा कमांडर भी रह चुका है। तो यहाँ पर इसके बावजूद इस सारी चीज़ें चौहान निवास में चलती रहती है। लेकिन यहाँ पर DIG सर जो है वो सई का पॉइंट ऑफ व्यू सुनने वाले हैं पूरी तरीके से, और यहाँ पर सुई पलटते हुए आपको नजर आएगी। और बोलते हैं ना कि एक डायलॉग बिग बॉस का कि इस बार सीन पलटेगा, और इस बार सीन पलटने वाला है पूरी तरीके से। और यहाँ पर जो शक की घड़ी थी, जो सुई थी जो कि सई की तरफ थी और सई जेल के अंदर था, ये घूमकर विराट की तरफ होने वाली है। और विराट को अपने कानून को, अपने पुलिस डिपार्टमेंट को जवाब देना ही होगा कि वो ऐसा कैसे कर सकता है। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों पूरी कहानी पर आप गौर करें तो विराट ने अब तक इतने बड़े बड़े क्राइम कर दिए हैं कि उसकी सजा जोड़ी जाए तो शायद उसे उम्र कैद भी हो जाए। क्योंकि यहाँ पर पहली बात तो यह है कि ऑन ड्यूटी ऑफिसर ने कई सारे क्राइम किए हैं। एक बड़े आतंकवादी संगठन के मेंबर को उसने छुपाया था जिसका नाम था श्रुति। जी हाँ दोस्तों, श्रुति को उसने छुपाया नहीं बल्कि उससे शादी भी की लीगली, यहाँ पर उसे अपनी पत्नी भी डॉक्यूमेंट्स में बताया और उससे एक तरफ से शादी भी की, चाहे वो लीगल हो या फिर ना हो। और इसके बाद उसे काफी लंबे टाइम तक छुप छुपा कर रखा और उसके बाद उसे निर्दोष भी साबित कर दिया। और उसके बाद जाकर उसने पत्र लेखा के गुनाह भी छुपाए और जो सरकार थी और जो गवर्नमेंट थी, जो कानून व्यवस्था थी, उसके खिलाफ जाकर भी जो पत्र लेखा था उसके क्राइम को छुपाया विराट ने, और क्राइम छुपाया ही नहीं बल्कि उससे शादी भी कर ली। यानी कि ये कहें कि सीरियल के अंदर विराट अब तक चार शादियां कर चुका है पूरी तरीके से, चाहे वो किसी भी हालात किसी भी सूरत में क्यों ना हो, लीगल हो चाहे इनलीगल हो, लेकिन विराट यहाँ पर अपने मन से जो है चार शादियां कर चुका है और पांचवी भी फाइनली विराट सई से जो है वो करने ही करने वाला है। यानी कि दोस्तों ये कहें कि आने वाली स्टोरी जो है बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि फाइनली अब स्टोरी हमें देखने को मिल रही है कहानी के अंदर, क्योंकि इतने दिन से हमें वही ट्रायंगल देखने को मिल रहा था, पत्रलेखा विराट और सई वाला, लेकिन अब फाइनली जाकर कोर्ट कचहरी से लेकर पुलिस स्टेशन से लेकर बड़े से बड़े ऑफिसर का रोल जो है हमको यहां पर देखने को मिलेगा। एंड सई यहां पर विराट को बताने वाली है कि भले ही आप एक डिप्यूटी कमिश्नर अब क्यों ना बन चुके हो, लेकिन सच्चाई की हमेशा ही जीत होती है और मैं सच हूं और आप झूठ है और आपको सजा मिलकर रहेगी। यानी कि दोस्तों आने वाला एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग है। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप इस नई स्टोरी लाइन से कितने ज़्यादा खुश हैं जब DIG सर सई का सपोर्ट करने वाले हैं और फाइनली यहाँ पर विराट की बैंड बजने वाली है। तो इस सीन के लिए आप लोग कितना ज़्यादा एक्साइटेड है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। कोई भी सवाल है तो instagram पर शेयर कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट मैं आपको यहाँ पर पहुंचाता रहता हूँ। दोस्तों मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।